हेलो, नमस्ते, प्रणाम, सलाम। दीदी भैया, चचा फूफा, आपके अपने यूट्यूब चैनल AutechEasy पर सभी का स्वागत है। भैया जी, आज हम बात करेंगे बिहार में हर दिन बढ़ती ऊंची उड़ान की उम्मीदों की, जिसने दरभंगा को उड़ान स्कीम में नंबर वन बना तो दिया, पूर्णिया और सीमांचल के लोगों में भी एक नई आस जग गई। करीब तीस साल के राधे पासवान दरभंगा एयरपोर्ट की लॉबी में बैठकर अपनी फ्लाइट का इंतजार कर रहे हैं। उनकी सीट के पास उनका थैला और एक पुराना सा बैग रखा है। मधुबनी जिले के खजौली गांव के रहने वाले राधे दोपहर ढाई बजे की फ्लाइट से मुंबई जा रहे हैं, जहां वो एक मैडम के घर कुक हैं। वो पहले ट्रेन में आया जाया करते थे, जिसमें तीन दिन लग जाते थे। अब मैडम फ्लाइट का टिकट दिला देती है तो घर से दोपहर में निकले और शाम होते होते मैडम के घर हाजिर। वो पहले छुट्टी में आते थे तो आने जाने में ही सारा वक्त खप जाता था, अब ऐसा नहीं है। यह सब बताते हुए उनके चेहरे पर अलग तरह का आत्मविश्वास दिख जाता है। वो पीएम नरेंद्र मोदी की हवाई चप्पल में हवाई यात्रा के वादे वाली उड़ान योजना के रोल मॉडल लगते हैं। इस एयरपोर्ट पर उनके जैसे कई मजदूर और कामगार नजर आ जाते हैं। कोई दिल्ली जा रहा है तो कोई मुंबई या अहमदाबाद। वैसे एयरफोर्स स्टेशन के कैंपस में विकसित हुआ दरभंगा एयरपोर्ट के पास ना तो अभी पार्किंग की सुविधा है, ना गेट के बाहर पैसेंजर के बैठने की व्यवस्था है। मुसाफिर अपनी गाड़ी एयरपोर्ट के सामने हाईवे के किनारे पार्क करते हैं और मुख्य द्वार के बाहर खुले में जैसे तैसे समय काटते हैं। लाउंज में प्लास्टिक की साधारण कुर्सियां लगी है। कुल मिलाकर ऐसा लगता है कि जैसे तैसे यह एयरपोर्ट शुरू कर दिया गया हो। यहाँ के स्टेशन डायरेक्टर मनीष कुमार कहते हैं कि चूंकि फिलहाल यह हवाई अड्डा वायुसेना के परिसर में है और जगह की कमी है, इसलिए हम चाहकर भी कुछ नहीं कर पा रहे हैं। वैसे असुविधाओं के बावजूद इन दिनों इस एयरपोर्ट की कामयाबी की चर्चे हर जगह पर हैं। आठ नवंबर 2020 को इस एयरपोर्ट से हवाई उड़ान शुरू हुई थी। 13 फरवरी 2022 तक यहां से सात लाख से अधिक यात्री उड़ान भर चुके हैं। यहां से दिल्ली, मुंबई, बेंगलुरु के लिए रोज दो दो और कोलकाता, हैदराबाद के लिए एक एक विमान उड़ान भरते हैं और वापस आते हैं। राजधानी पटना के मुकाबले दरभंगा का किराया हमेशा डेढ़ गुना अधिक होता है, फिर भी यात्री यहां से उड़ान भरना पसंद करते हैं। दरअसल दूर दराज से पटना जाने का मतलब है ज़्यादा खर्च और समय की बर्बादी।
मनीष कहते हैं, यात्रियों की इस चाहत से दरभंगा एयरपोर्ट आज उड़ान स्कीम के तहत शुरू हुए तिरसठ हवाई अड्डों में नंबर वन हो गया है। बिहार के सत्रह जिलों के साथ साथ पड़ोसी देश नेपाल के भी यात्री यहां आते हैं। इस कामयाबी ने बिहार के अन्य शहरों के लोगों में भी एयरपोर्ट का सपना जगा दिया है। कम से कम चार शहरों भागलपुर, मुजफ्फरपुर, रक्सौल और पूर्णिया के युवा लगातार एयरपोर्ट के लिए आंदोलन कर रहे हैं और सोशल मीडिया पर कैंपेन चला रहे हैं। इनमें सबसे जोरदार कैंपेन इन दिनों पूर्णिया में हो रहा है। पूर्णिया और कटिहार के सांसद लोकसभा में पूर्णिया में एयरपोर्ट शुरू करने की मांग कर चुके हैं और हाल में ही उन्होंने नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया से मुलाकात कर मांग पत्र भी सौंपा है। दरअसल लंबे अरसे से पूर्णिया में हवाई सेवा शुरू करने की बात चल रही है। यहाँ वायुसेना का एयरपोर्ट पहले से चालू है, जिसके पास 9000 फीट लंबा रनवे है। वहाँ कुछ अतिरिक्त जमीन अधिग्रहित कर इस एयरपोर्ट को नागरिक सेवा के लिए शुरू किया जाना है। इसके लिए 20.5 करोड़ रुपए भी जिला प्रशासन के खजाने में हैं, मगर भूमि अधिग्रहण को लेकर कुछ मामले अदालत में हैं, इसलिए वह काम आगे नहीं बढ़ रहा है। इस इलाके से रोज सैकड़ों लोग फ्लाइट पकड़ने के लिए करीब 170 किमी का सफर तय कर पश्चिम बंगाल के बागडोगरा एयरपोर्ट जाते हैं। करीब चार घंटे के सड़क के इस सफर में काफ़ी ज़्यादा टैक्सी किराया लग जाता है। यहाँ मखाना, मक्का और केले की काफ़ी अच्छी फसल होती है। इनकी खरीदारी के लिए कंपनियों के लोग पूर्णिया आते हैं, मगर उन्हें अपने स्थानीय दफ्तर बागडोगरा एयरपोर्ट के पास सिलीगुड़ी में बना रखे हैं। पूर्णिया में हेल्थ सेक्टर के विकास की भी बड़ी संभावना है, मगर आने जाने की सुविधा न होने के कारण डॉक्टर यहाँ नहीं आ पाते हैं। 2013 तक पूर्णिया एयरफोर्स स्टेशन के निदेशक रहे विश्वजीत कहते हैं, एक बार यहाँ रनवे तैयार हो जाए फिर विमान कंपनियां खुद सेवा शुरू करने में दिलचस्पी लेंगी। आज के लिए बस इतना ही। अगर यह वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। नए वीडियो के साथ एक बार फिर होंगे हाजिर। तब तक आप देखते रहिए अपना पसंदीदा चैनल AutechEasy. जय हिंद।